हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रियंका। एक बार फिर से कल्पना किचन मैजिक में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे बच्चों और बड़ों सबको पसंद आने वाली Sandwich की रेसिपी। तो चलिए फिर रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक पैन लेंगे। जैसे ही पैन गर्म हो जाए हम इसमें एक चम्मच Butter ऐड करेंगे। अब हम इसमें Chill flakes ऐड करेंगे। अगर आपके पास Chill flakes ना हो तो आप घर में मोटी कुटी दरदरी मिर्चें भी ऐड कर सकते हैं। जैसे ही Chill flakes हल्के से भुन जाए हम इसमें दो बारीक कटी हरी मिर्चें ऐड करेंगे। हरी मिर्च के भुनने के बाद हम इसमें एक मीडियम साइज़ का लंबा लंबा कट किया हुआ प्याज ऐड करेंगे। प्याज को ऐड करने के बाद हम प्याज को लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। यहाँ पर हमें प्याज का कोई भी गोल्डन ब्राउन कलर नहीं चाहिए, बस हमारे प्याज हल्के से नरम हो जाए हम तब तक प्याज को भून लेंगे। एक से दो मिनट हो चुके हैं और हमारे प्याज भी नरम हो चुके हैं। अब हम इसमें एक बारीक कटी हुई शिमला मिर्च ऐड करेंगे। शिमला मिर्च को ऐड करने के बाद हम इन्हें अच्छे से मिलाएंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे। शिमला मिर्च को हम तब तक पकाएंगे जब तक ये हल्की सी रोस्ट नहीं हो जाती। जैसे ही हमारी शिमला मिर्च हल्की सी रोस्ट हो जाए तब हम इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर को ऐड करने के बाद एक चम्मच या फिर स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। हम टमाटरों को तब तक पकाएंगे जब तक ये अपना सारा पानी नहीं सोख लेते। टमाटरों ने अपना सारा पानी सोख लिया है। अब हम इसमें बाकी के Ingredients डाल देंगे। Half teaspoon black pepper powder, एक टेबल स्पून Tomato catch up. बस अब हम अपने सब्जी और मसालों को एक से दो मिनट चलाते हुए और पका लेंगे। एक से दो मिनट का टाइम हो चुका है और हमारी सब्जियां भी अच्छे से बनकर तैयार हैं। अब हम अपनी गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और सब्जियों को ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब हम लेंगे दो ब्रेड के पीस और एक पर ग्रीन चटनी लगाएंगे। अगर आपको ग्रीन चटनी बनानी हो तो ग्रीन चटनी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। चटनी को हम चारों कोनों पर अच्छे से फैलाते हुए लगा लेंगे और दूसरे पीस पर Tomato catch up लगाएंगे और ग्रीन चटनी वाले पीस पर हम अपनी सभी सब्जियों को फैलाते हुए रख देंगे। सब्जियों को चारों कोनों पर अच्छे से फैलाने के बाद अब हम स्लाइस चीज़ का एक स्लाइस ब्रेड पर रख देंगे। आपके पास जो भी चीज़ हो आप उसे भी ऐड कर सकते हैं। अब हम Tomato catch up वाली ब्रेड को इस पर अच्छे से कोट कर देंगे। अब हम कोई भी नॉन स्टिक तवा या पैन लेंगे। जैसे ही पैन गर्म हो जाए हम इसमें एक चम्मच Butter ऐड करेंगे और अब हम ब्रेड को इसके अंदर रख देंगे और ब्रेड को किसी कड़छी से एक से दो मिनट मीडियम फ्लेम पर दबाते हुए सेक लेंगे। और अब हम ब्रेड के ऊपर वाले हिस्से पर अच्छे से Butter को फैलाते हुए लगा देंगे। एक से दो मिनट का टाइम हो चुका है। अब हम अपने ब्रेड को पलट कर चेक कर लेंगे। वाओ, ये देखिए ब्रेड पर कितना अच्छा कलर आया है। और ये देखिए हमारा Sandwich कितने अच्छे से बनकर तैयार हुआ है। अब हम अपनी गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और Sandwich को एक प्लेट में बाहर निकाल लेंगे। और अब हम चाकू से अपने Sandwich को बीच से काट लेंगे। और अब हमारा Sandwich सर्व करने के लिए तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक व शेयर करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।